हेलो फ्रेंड्स, इंग्लिश बोलना सीखना बेहद आसान है। जिस तरह से एक बच्चा बिना स्कूल जाए, बिना कुछ लिखे पढ़े एक भाषा बोलना सीख जाता है, उसी तरह से आप भी इंग्लिश बोलना सीख सकते हैं। इसीलिए आपका English Fluency Coach आज लेकर आया है फाइव वर्ड सेंटेंसेस। ये सेंटेंसेस बेहद कमाल के हैं, इन्हें ध्यान से सुनिए, समझिए और बोलिए, और इंग्लिश बोलना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Our attitude determines our life. हमारा नजरिया हमारी जिंदगी को तय करता है। To me love means you. मेरे लिए प्यार का मतलब तुम हो। The time never changes itself. समय अपने आप नहीं बदलता है। They need a passionate leader. उन्हें एक जुनूनी नेता की जरूरत है। Each box contains 12 bottles. हर डिब्बे में 12 बोतलें हैं। I feel secure and comfortable. मैं सुरक्षित और सहज महसूस करता हूं। She looks older than him. वह उम्र में उससे बड़ी लगती है। She is taller than you. वह तुमसे लंबी है। They go fishing on Sundays. वे रविवार को मछली पकड़ने जाते हैं। They go shopping on Mondays. वे सोमवार को शॉपिंग करने जाते हैं। Traveling makes you a storyteller. यात्रा करना आपको एक कहानीकार बना देता है। Thinking makes you more intelligent. सोचना आपको और बुद्धिमान बना देता है। They no longer live here. वे अब यहां नहीं रहते हैं। She no longer loves you. वह अब तुमसे प्यार नहीं करती है। Behave like an experienced person. एक अनुभवी व्यक्ति की तरह व्यवहार करो। Pay attention to your priorities. अपनी प्राथमिकताओं पर ध्यान दो। Know your strengths and weaknesses. अपनी शक्तियों और कमियों को जानो। Dress up for the party. Party के लिए तैयार हो जाओ या फिर पार्टी के लिए कपड़े पहन लो। Work for a better future. एक बेहतर भविष्य के लिए काम करो। Do what makes you happy. जो तुम्हें खुशी देता है वो करो। Failure is part of success. असफलता सफलता का हिस्सा है। Every difficulty is an opportunity. हर मुश्किल एक अवसर है। Four people are still missing. चार लोग अभी भी लापता हैं। She is impervious to criticism.
वह आलोचना से अप्रभावित है। It was very cold yesterday. कल बहुत ठंड थी। She was wearing atrocious dress. उसने बहुत खराब कपड़े पहने हुए थे। A dog attacked the child. कुत्ते ने बच्चे पर हमला किया। He tried to run away. उसने भागने की कोशिश की। She got below average marks. उसने औसत से कम अंक प्राप्त किए। He seemed a nice person. वह एक अच्छा व्यक्ति लगा। She left the job voluntarily. उसने स्वेच्छा से नौकरी छोड़ दी। He and I went together. वह और मैं एक साथ गए। She left the meeting early. उसने वह बैठक से जल्दी निकल गई थी। He practiced speaking English daily. उसने रोज अंग्रेजी बोलने का अभ्यास किया। It can be dangerous. यह खतरनाक हो सकता है। You can shake the world. तुम दुनिया हिला सकते हो। Any person can learn English. कोई भी व्यक्ति अंग्रेजी सीख सकता है। You cannot forget these sentences. तुम इन वाक्यों को भूल नहीं सकते हो। Normal service will soon resume. सामान्य सेवा शीघ्र पुनः शुरू हो जाएगी। This moment will not return. ये पल फिर नहीं आएगा या यह पल वापस नहीं आएगा। You have to take risk. तुम्हें जोखिम लेने होंगे। You have to learn daily. तुम्हें रोज सीखना होगा। I have read this book. मैंने किताब पढ़ ली है। Men have always admired courage. आदमियों ने हमेशा साहस के प्रति आदर व प्रशंसा का भाव रखा है। Have you ever loved someone? क्या तुमने कभी किसी से प्यार किया है? Have you ever kissed anyone? क्या तुमने कभी किसी को चूमा है? You must accept these rules. तुम्हें ये नियम जरूर स्वीकार करने चाहिए। You must think and talk. तुम्हें जरूर सोचकर बात करनी चाहिए। She responded to my message. उसने मेरे संदेश का जवाब दिया। It never occurred to me. मुझे ऐसा कभी नहीं लगा या फिर मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा या ऐसा मेरे दिमाग में कभी नहीं आया। That is all friends for today. I'm sure you are going to use these sentences in your daily life conversation. Thank you friends for watching this video. Bye friends.